Hello friends, welcome back to Mansistudychannel. दोस्तों आज है 2 January 2024 और 2 January 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जामों में आप Current Affairs से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चनों का आंसर बहुत इजीली दे पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, भारत और किस देश ने आर्थिक सहयोग, ऊर्जा व्यापार, कनेक्टिविटी, सैन्य तकनीकी सहयोग और लोगों से लोगों के आदान प्रदान में प्रगति के लिए अगले 4 वर्षों 2024 से 2028 की अवधि के लिए परामर्श पर एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं। India and which country have signed a protocol on consultations for the period of the next 4 year 2024 to 2028 to make progress in economic cooperation, energy trade, connectivity, military technical cooperation and people to people exchange. First option है ऑस्ट्रेलिया, सेकेंड ऑप्शन है रूस, थर्ड ऑप्शन है जापान, फोर्थ ऑप्शन है फोर्थ ऑप्शन है यूएसए। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, भारत और रूस देश ने आर्थिक सहयोग, ऊर्जा व्यापार, कनेक्टिविटी, सैन्य तकनीकी सहयोग और लोगों से लोगों के आदान प्रदान में प्रगति के लिए अगले 4 वर्षों की अवधि के लिए परामर्श पर एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारत और रूस ने आर्थिक सहयोग, ऊर्जा व्यापार, कनेक्टिविटी, सैन्य तकनीकी सहयोग और लोगों से लोगों के आदान प्रदान में प्रगति के लिए अगले 4 वर्षों 2024 से 2028 की अवधि के लिए परामर्श पर एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं। जयशंकर ने कहा कि भारत और रूस के बीच संबंध मजबूत और स्थित रहे हैं, जो एक विशेष और विशेषाधिकार प्राप्त रणनीति साझेदारी की जिम्मेदारी पर खरा उतरा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Next question लिखा है फ्रेंड्स, भारत और कौन सा राज्य भारत की पेट्रो राजधानी के रूप में उभरा है? Which state of India has emerged as India's petro capital? First option है उत्तर प्रदेश, सेकेंड ऑप्शन है गुजरात, थर्ड ऑप्शन है राजस्थान, फोर्थ ऑप्शन है महाराष्ट्र। बताइएगा फ्रेंड्स, भारत और कौन सा राज्य भारत की पेट्रो राजधानी के रूप में उभरा है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, भारत का गुजरात राज्य। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। जामनगर में दुनिया की सबसे बड़ी जमीनी स्तर की तेल रिफाइनरी और भरूच जिले के दहेज में ओपीएल पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स के साथ गुजरात अब भारत की पेट्रो राजधानी के रूप में पहचाना जाता है। Reliance Industries Limited Jamnagar refinery 1.4 million barrel प्रतिदिन कच्चे प्रसंस्करण क्षमता के साथ दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे जटिल सिंगल साइट रिफाइनरी है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस आईआईटी ने मेधावी छात्रों को अपनी उच्च शिक्षा में एसटीईएम विषयों को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करने के लिए असम सरकार की प्रमुख आरोहण योजना के साथ सहयोग किया है? Which IIT has collaborated with the government of Assam flagship Arohan scheme to motivate meritorious student to purchase STEM subjects in their higher education? First option है आईआईटी गुवाहाटी, सेकेंड ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है आईआईटी मद्रास या फोर्थ ऑप्शन है आईआईटी इंदौर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा option number A, IIT Guwahati. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान गुवाहाटी ने मेधावी छात्रों को अपनी उच्च शिक्षा में एसटीईएम विषयों को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करने के लिए असम सरकार की प्रमुख आरोहण योजना के साथ सहयोग किया है। आज तक संस्थान ने 3311 छात्रों, जिसमें 2009 लड़कियां और 1302 लड़कों और कुछ सौ अनुभवी शिक्षकों की सफलतापूर्वक मेजबानी की है, जिससे उन्हें एस टी ई एम शिक्षा में विशाल अवसरों और रुचियों का पता लगाने के लिए प्रेरणा मिली है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, दिसंबर 2023 में केंद्रीय मंत्री आर के सिंह ने किस शहर में पावर ग्रिड विश्राम सदन का उद्घाटन किया है? In December 2023 union minister R K Singh has inaugurated power grid Vishram Sadan in which city? First option है बेंगलुरु, सेकंड ऑप्शन है न्यू दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है चेन्नई, फोर्थ ऑप्शन है ग्रेटर नोएडा। बताइएगा फ्रेंड्स, दिसंबर 2023 में केंद्रीय मंत्री आर के सिंह ने किस शहर में पावर ग्रिड विश्राम सदन का उद्घाटन किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, बेंगलुरु में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। केंद्रीय विद्युत नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने बेंगलुरु में पावर ग्रिड विश्राम सदन का उद्घाटन किया। करीब 23 करोड़ रुपए की लागत से बने इस दो मंजिला विश्राम सदन में 270 बेड हैं। इस सदन के 55 कमरे भी 55 कमरे सभी आवश्यक सुविधाओं से सुसज्जित हैं और मरीजों के परिचारकों को अधिकतम संभव आराम प्रदान करने में सक्षम है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, रिलायंस जियो इन्फोकॉम ने भारत जीपीटी लॉन्च करने के लिए किस आईआईटी के साथ हाथ मिलाया है? Reliance Jio Infocomm has joined hands with which IIT to launch Bharat GPT? First option है आईआईटी हैदराबाद, सेकंड ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है आईआईटी बॉम्बे, फोर्थ ऑप्शन है आईआईटी कानपुर। बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा option number C, IIT Bombay. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। भारत का सबसे बड़ा दूरसंचार सेवा प्रदाता Reliance Jio Infocomm Bharat GPT launch करने के लिए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे के साथ काम कर रहा है, जो विशेष रूप से भारत की ज़रूरतों के लिए एक बड़ा भाषा मॉडल है। कंपनी स्मार्ट टेलीविज़न के लिए एक ऑपरेटिंग सिस्टम लॉन्च करने के लिए भी व्यापक रूप से सोच रही है। अंबानी ने कहा कि अगले 10 साल बड़े भाषा मॉडल और जनरेटिव एआई द्वारा परिभाषित होंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Next question लिखा है फ्रेंड्स, भारतीय रिजर्व बैंक ने ICICI Prudential Asset Management Company Limited ICICI AMC को फेडरल आरबीएल बैंक में कितनी प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दे दी है? The Reserve Bank of India has accorded approval to ICICI Prudential Asset Management Company Ltd ICICI AMC for acquiring up to how much percentage percent stake in Federal RBL Bank. First option है 4.95%, सेकेंड ऑप्शन है 15.95%, थर्ड ऑप्शन है 9.95% और फोर्थ ऑप्शन है 19.95%। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी 9.95%। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने ICICI Prudential Essence Asset Management Company Limited ICICI AMC को बैंक में 9.95% तक हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दे दी है। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई द्वारा दी गई मंजूरी बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के प्रासंगिक प्रावधानों, आरबीआई के मास्टर डायरेक्शन और बैंकिंग कंपनियों में शेयरों या वोटिंग अधिकारियों के अधिग्रहण और होल्डिंग पर 16 जनवरी 2023 के दिशा निर्देशों के अनुपालन के अधीन है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, आपूर्ति श्रृंखला डीकार्बोनाइजेशन के लिए किस कंपनी ने Adani Total Gas Limited ATGL के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? Which company has signed an MOU with Adani Total Gas Limited for supply chain decarbonisation? First option है अमेजन, सेकेंड ऑप्शन है फ्लिपकार्ट, थर्ड ऑप्शन है आजियो या फोर्थ ऑप्शन है मीशो। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी फ्लिपकार्ट। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अदानी टोटल गैस लिमिटेड और फ्लिपकार्ट ने फ्लिपकार्ट की आपूर्ति श्रृंखला को डीकार्बोनाइजिंग करने पर सहयोग करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस पहल का उद्देश्य सोर्सिंग स्थानों, गोदामों और ग्राहक डिलीवरी में सामानों की प्राथमिक, माध्यमिक और तृतीयक गतिविधियों में फ्लिपकार्ट के कार्बन पदचिह्न को कम करना है। एमओयू के तहत एटीजीएल डीकार्बोनाइजिंग समाधान प्रदान करेगा, जो फ्लिपकार्ट के प्राकृतिक गैस सहित स्वच्छ ईंधन विकल्पों में बदलाव और इलेक्ट्रिक वाहनों के एकीकरण का समर्थन करेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, एचडीएफसी बैंक बोर्ड ने आरबीआई को कितने वर्षों के लिए अंशकालिक गैर कार्यकारी अध्यक्ष और स्वतंत्र निर्देशक के रूप में अतनु चक्रवर्ती की पुनर्नियुक्ति की सिफारिश की है? HDFC Bank board has recommended to RBI the reappointment of Atanu Chakraborty है as part time non executive chairman and independent director for how many years? First option है वन ईयर, सेकेंड ऑप्शन है टू ईयर, थर्ड ऑप्शन है थ्री ईयर या फोर्थ ऑप्शन है फोर ईयर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C three year. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। एचडीएफसी बैंक ने तीन साल के लिए अतनु चक्रवर्ती को चेयरमैन के रूप में फिर से नियुक्त करने को मंजूरी दे दी है। निजी ऋणदाता एचडीएफसी बैंक बोर्ड ने अतनु चक्रवर्ती को अंशकालिक गैर कार्यकारी अध्यक्ष और स्वतंत्र निर्देशक के रूप में फिर से नियुक्त करने की सिफारिश की है, जो आगे की मंजूरी के अधीन है। मामला 5 मई 2024 से 4 मई 2027 तक तीन साल के दूसरे कार्यकाल के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की मंजूरी का है। गुजरात कैडर के 1985 बैच के आईएएस अधिकारी चक्रवर्ती अप्रैल 2020 में आर्थिक मामलों के विभाग के सचिव के रूप में सेवानिवृत्त हुए थे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित एथलीटों में से किसने फोर्ब्स की सबसे अधिक कमाई वाली महिला एथलीटों की 2023 की सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? Who among the following athletes has topped the Forbes list of highest paid women athletes in 2023? First option है वीनस विलियमसन, सेकेंड ऑप्शन है एलेना राय रेबाकिना, थर्ड ऑप्शन है नाओमी ओसाका, फोर्थ ऑप्शन है पीवी सिंधु। बताइएगा दोस्तों, निम्नलिखित एथलीटों में से किसने फोर्ब्स की सबसे अधिक कमाई वाली महिला एथलीटों की 2023 की सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D, PV Sindhu ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेती हैं। बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु ने फोर्ब्स द्वारा 2023 की सबसे अधिक कमाई वाली महिला एथलीटों की सूची में जगह बनाई है, जहां वह 7.1 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ जिमनास्टर सिमोन बाइल्स के साथ 16वें स्थान पर रहीं। पिछले साल सिंधु को 7.1 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ उस सूची में 12वें स्थान पर रखा गया था, जिसका नेतृत्व जापानी टेनिस स्टार नाओमी ओसाका ने किया था। सिंधु 2018 की सूची में 8.5 मिलियन डॉलर के साथ शीर्ष दसवें शामिल हो गई थीं, जिससे वह सातवें स्थान पर रही हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस देश ने स्वदेशी रूप से विकसित निर्देशित multi launch rocket system Fateh second का सफल उड़ान परीक्षण किया है, जो 400 किलोमीटर की दूरी तक उच्च परिशुद्धता के साथ लक्ष्य को भेदने में सक्षम है? Which country has conducted a successful flight test of the indigenously developed guided multi launch rocket system Fateh second, which is capable of engaging targets with high precision, high precision up to a range of 400 kilometers? First option है ईरान, सेकेंड ऑप्शन है इराक, थर्ड ऑप्शन है यूएई, फोर्थ ऑप्शन है पाकिस्तान। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी पाकिस्तान। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। पाकिस्तान ने स्वदेश में विकसित guided multi launch rocket system Fateh second का सफल उड़ान परीक्षण किया है, जो 400 किलोमीटर की दूरी तक उच्च परिशुद्धता के साथ लक्ष्य पर हमला करने में सक्षम है। सेना की मीडिया शाखा इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस के अनुसार फतेह सेकेंड अत्याधुनिक एविनो एवियोनिक्स, परिष्कृत नेविगेशन प्रणाली और अद्वितीय उड़ान पर्यवेक्षक से सुसज्जित है। यह हथियार प्रणाली 400 किलोमीटर की दूरी तक उच्च परिशुद्धता के साथ लक्ष्य को भेदने में सक्षम है। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल Mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।